मोशम विभाग की सेतावनी के बाद शनीवार सवेरे जालोर जिले के सुन्दा माता परवत पर जम कर मुशला धार बारिश हुई जिससे सुन्दा माता परवत पर पानी ही पानी हो गया और नदी की तरह पानी बहने लगा जिससे यात्रियों को कुछ असुविदा भी हुई आपको बता दें मुश्म विभाग ने पहला ही सेतावनी दी थी कि 125 अगस्त को जालोर शांचोर जिलों में मद्यम से भारी बारिस हो सकती हैं वहीं एक दो इस्तानों पर भारी बारिस की परबल संभावना की सेतावनी भी दी थी वहीं सक्रिय तंदर का सरवादी परबाव गुजरात के समीप के भागों में 125 अगस्त को रहने की संभावना की सेतावनी दी थी आपको बता दें कि गुजरात के समीप सुन्दा मता परवत होने के कारण सुन्दा मता परवत पर आज सनीवार सवेरे जमकर मेग बरसे वहीं आपको बता दें कि 25 अगस्त को भी बारिस होने की परबल संभावना है करश्री मोशम विश्य सग्या, करश्री विज्यान के अंदर केशमना के आनंद कुमार सर्मा ने सेतावनी दी है कि 125 अगस्त को परबल अच्छी बारिस होने की संभावना है का में कई कई जालोर और संग्सोन जिलों में बारी बारी इसकी बी से तावनी दी है ऐसे में सनीवाइक को सुंदा मत पर्वत के आस्पाज Satt परुट कर दो लादे कर दो दो है उलका जगा है